मित्रों नमस्कार, स्वागत है आपका Healthy khana में। मित्रों आज हम बनाने वाले हैं aloo और beens ki sabzi. इसकी sabji बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक होता है। तो देखते हैं क्या-क्या चाहिए हमें। इसके लिए हमने beens को इस तरह से तोड़ लिया। लगभग 300 ग्राम हमने beens लिया है और लगभग 300 ग्राम aloo लिया है मैंने। aloo को छील के इस तरह इस शेप में काट लें। उसके बाद लिया मैंने प्याज, दो मीडियम साइज प्याज को इस तरह से टुकड़े में काट लिया। आप चाहें तो इसे छोटा टुकड़ा भी कर सकते हैं। प्याज, एक टमाटर को मैंने इस तरह छोटे टुकड़े में काट लिया है। चार कलियाँ लहसुन के, आधी इंच अदरक का टुकड़ा, उसको मैंने कूट लिया है, उसका पेस्ट भी लेंगे। जीरा लिया है मैंने एक छोटी चम्मच, तेज़पात लिया है दो, दो हरी मिर्च को इस तरह छोटे टुकड़े में काट लिया। आधी छोटी चम्मच से भी कम हींग लिया मैंने। स्वाद अनुसार नमक चाहिए हमें। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर चाहिए, धनिया पाउडर चाहिए दो छोटे चम्मच, एक छोटी चम्मच चाहिए हमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर चाहिए हमें एक छोटी चम्मच, गरम मसाला चाहिए हमें आधी छोटी चम्मच। अब हम प्रोसेस पे आते हैं। एक कढ़ाई को हमने गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। कढ़ाई गर्म हो चुकी है हमारी, तो इसमें लगभग दो टेबल स्पून हमें चाहिए वेजिटेबल ऑयल sabji पकाने के लिए। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम अब जीरा और जो भी फ़ौरन के लिए हमने सामान रखा हुआ था वो सब कुछ डालते हैं इसमें। जीरा, तेज़पात, हरी मिर्च, हींग, सब कुछ इस तरह से डालते हैं इसमें। ध्यान रहे ये सभी जले नहीं, इस तरह थोड़ा सा चलाएं और जीरा चटकते ही हम इसमें प्याज डाल देंगे। जैसा कि आप भी देख पा रहे हैं जीरा चटक गया तो इसमें प्याज डाल दें और प्याज को चलाते रहें इस तरह से, ताकि प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाए। इस तरह से इसे चला दें। आंच इसके साथ ही मध्यम कर लेंगे अब। जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे प्याज का कलर चेंज हो गया है, तो इसमें हम aloo डाल देते हैं। aloo डाल के इस तरह चला दें। इसके बाद इसमें beens भी डाल दें और इसे अच्छे से मिला दें। aloo beens ki sabzi. और उसके बाद हम अब सारे मसाले इसमें जो भी हैं, जैसे कि लहसुन और अदरक का पेस्ट इसमें मिला देते हैं, हल्दी मिला देते हैं, नमक मिला देते हैं। गरम मसाले को नहीं मिलाना अभी हमें, और टमाटर को हमने रोक रखा है अभी। बाकी धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और नमक सब कुछ इसमें डाल देते हैं। लाल मिर्च पाउडर भी डाल दें।
सारा कुछ डाल के इसे अच्छे से चला देंगे। बस हमने टमाटर और गरम मसाला को बचा कर रखा है, उसे मैं थोड़ी देर बाद डालूंगा क्योंकि टमाटर आलू पकने नहीं देगा और गरम मसाले की खुशबू बाद तक बरकरार रहे, इसका मैं लास्ट में गरम मसाले को डालूंगा। इस तरह से अब चला दें अच्छे से। गरम मसाले को किसी भी सब्जी में कोशिश करें कि लास्ट में ही डालें। इस तरह चला लेने के बाद अच्छे से इसे आधे आधे मिनट पर चलाते रहेंगे ताकि नीचे से सब्जी जले नहीं, और आंच को मध्यम ही रखेंगे। इस तरह से इसे थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहेंगे, लगभग आधी मिनट पे। एक दो बार आधी मिनट पे चलाने के बाद इसे एक बार हम ढकेंगे ताकि मसाले की खुशबू अच्छे से सब्जी में समा जाए और सब्जी आपकी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बने। तो इस तरह से इसे ढक देंगे ताकि आलू और beens पक भी जाए। दो मिनट बाद इसे खोल लिया और इसे चला दें। सब्जी को बार बार चलाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि सब्जी क्या होता है नीचे से लगने लगता है कढ़ाई में, तो इसे चलाते ही रहें और टेस्ट करते रहें कहीं जलने ना लगे, क्योंकि जलने के बाद सब्जी का टेस्ट बहुत ख़राब होता है। तो इस तरह से चलाते रहें इसे। जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे सब्जी का कलर बिल्कुल चेंज हो रहा है और आलू इस तरह से मैं चेक कर रहा हूँ, आलू अभी पके नहीं है हमारे, तो इसे एक बार और ढकना होगा मुझे। एक बार और ढकेंगे ताकि आलू पक जाए। तो इसे हम एक बार ढकते हैं, लेकिन मध्यम आंच पे। फिर से एक डेढ़ मिनट हो चुका है, एक डेढ़ मिनट बाद इसे खोल लिया और इसे अच्छे से चला देंगे। अच्छे से इस तरह से चला दें इसे। अब इसमें हम टमाटर डाल देते हैं क्योंकि आलू हमारा ऑलमोस्ट पक चुका है अब। साथ ही अब गरम मसाले को भी डाल देते हैं क्योंकि सब्जी हमारी ऑलमोस्ट पक चुकी है अब। इसे अच्छे से मिला दें। अब ग्रेवी डालने से पहले इसे लास्ट बार और ढकेंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए और गरम मसाले की खुशबू पूरे सब्जी में आ जाए। तो थोड़ी देर के ढकेंगे, लगभग एक मिनट बाद इसे खोल लिया। जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे टमाटर हमारा गल चुका है, आलू भी पक गया है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से हमने तोड़ा तो आलू टूट रहा है, तो आलू पक गया है हमारा। तो हमारी सब्जी अब पक के तैयार है।
अब इसमें हम ग्रेवी डाल देते हैं। ग्रेवी आपको जितना चाहिए उतना ही डालें, लेकिन इसमें मैं रिकमेंड करूँगा ग्रेवी कम ही पड़ता है, तो इस तरह से कम ही डालें। और इसमें भी कुछ ग्रेवी हम जला देंगे। aloo beens ki sabzi बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है और बनाना भी इसे आसान है। सर्दियों के मौसम में या गर्मियों में भी beens अवेलेबल होता है, कभी भी आप बना सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही स्वाद स्वास्थ्यवर्धक होता है beens हमारे लिए। इसे थोड़ी देर ढकेंगे ताकि अच्छे से उबाल आ जाए सब्जी में। खोल के देखेंगे सब्जी में उबाल आ चुका है अच्छे से। अब इसे चला देंगे एक बार। aloo beens ki sabzi हम रोटी, पराठे या चावल के साथ खा सकते हैं। इसे लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं। आप भी बनाएं। डेफिनेटली इस प्रोसेस से अगर आप बनाएंगे तो आपको सब्जी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और हमारे कमेंट में ज़रूर हमें बताएं कि आपकी सब्जी कैसे बनी। इससे संबंधित कुछ भी अगर आपको जानना है तो हमारे कमेंट में ज़रूर पूछें हमसे। अब मैं गैस को बंद कर रहा हूँ। इस तरह से आपकी beens और आलू की सब्ज़ी बनके तैयार है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मित्रों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। आपका धन्यवाद।